आईपिल 2020 के डेट अनांस्मेंट के बाद भी क्रिकेट फैंस के दिलों में ये कश्मकश था कि क्या आईपिल इस साल हो पाएगा और होगा भी तो कैसे होगा आप सबके लिए एक गुड निउस ये है कि टीम्स UAE में पहुच चुके हैं और वो स्ट्रिक्ट प्रोटोकॉल और वहाँ के टेस्स प्रोसीजियों से गुजर रहे हैं फिलहाल वो सभी कॉरिंट्राइन पर हैं थर्टीन सीजन ओफ आईपिल जिसके टाइटल स्पॉंसर्शिप में हैं ड्रीम्स 11 जो की एक मुंबाई बेस कंपनी है कोविट 19 के कारण इंडिया और चाइना के बीच का माहुल फिलहाल तनाख पूर्ण है इसी के चलते वीवो को इस साल का टाइटल स्पॉंसर्शिप नहीं मिल पाया क्यूंकि बॉइकॉट चाइनिस प्रोड़क्ट का हैस्टेग सोशल मीडिया पर चल रहा है चीम रॉयल चैलेंजर बैंगलूर को वाल्ड्राप एस्टोरिया दुबाई पाउम जुमेरिया हुटेल पर रखा गया है मुंबाई इंडियन्स को सेंट्रेजिस अबुधाबी चिन्ने सूपर किंग्स को ताज दुबाई सनराइजर अजरबाद को अनंतरा दफार्म दुबाई रिजॉट में कोलकाता नाइट राइडिस को रिज काल्टरन अबुधाबी किंग्स 11 पंजाब को सौफिटिल दपाम दुबाई में रखा गया है डेली कैपिटिल्स को पैलेस टाउन टाउन दुबाई में राजिस्तान रोयल्स को वान एंड ओनली दपाम डुबाई में रखा गया है मैचेस खेलने के लिए फिलहाल अभी फिक्स शिडियूल नहीं बनाये गये हैं की खबर ऐसी आ रही है कि दुबाई और आबुधाबी के कोविट-19 के प्रोटोकॉल्स काफी अलग है उनके रूल्स और रेगुलेशन भी काफे डिफ्रेंट है लेटेस फैक्स में ये आया है कि टीम चेन्नाई सूपर किंग के एक इंडियन बॉलर और 12 फ्रंचाइजी मेंबर्स कोविट-19 पॉजिटिव पाए गये है इसी के चलते चेन्नाई सूपर किंग को प्रैक्टिस सेशन शुरू करने की अनुमती नहीं दी गई है उनके प्रैक्टिस सेशन लेट से शुरू होंगे उन्हें एक और फोर्ट कोविट पॉजिटिव टेस्ट से गुजरना होगा जो कि फ्राइडे को होगा उनका चेन्नाई सूपर किंग के लिए कोरिंचाइन पीरियर सेप्टेंबर 1 तक की गई है चेन्नाई सूपर किंग के UAE में फ्लाइ करने के 6 देज पहले उनके लिए एक प्रिपरेटरी कैम्प चेन्नाई में हुआ था जिसमें MS Dhoni, सुरेश रैना, अमबती रयादू, पियूश चावला, धिपक छहार और बॉलिंग कोच एल बाला जी भी शामिल थे CSK टीम के COVID-Positive Infected Persons के नाम फिलहाल डिस्क्लोज में ही किये गए है IPL Players, Franchisee Team Members, उनके Families के लिए क्या-क्या Test Protocols है ये सब मैंने अपने पिछले वीडियो में दिया हुआ है Link नीचे description box में available है